Hello guys, welcome to my channel. My name is Sachin and I hope you all are fine. So dear boys and girls, आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि jee mains 2022 का आप लोग को registration कैसे करना है। तो मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप लोग को registration कैसे करना है। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आप लोग के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो सबसे पहले आप लोग को jee mains 2022 का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर देना है। आप लोग जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो बहुत सारे फेक वेबसाइट बन चुके हैं, तो मैं आप लोग को इस वेबसाइट का लिंक जो है आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो वहां पे क्लिक करने के बाद आप इस वेबसाइट में आ जाओगे और जैसे ही इस वेबसाइट में आओगे कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो सबसे पहले आप लोग को नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा registration for jee mains 2022, इस पर आप लोग को क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग को स्टेप दिखाएगा, स्टेप टू अप्लाई ऑनलाइन। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन पे आप लोग को उसके बाद आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा न्यू registration. तो सबसे पहले आप लोग को न्यू registration पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, करोगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आप लोग को देखना तीन दो स्टेप आप लोग को करना है। सबसे पहले आप लोग का registration, उसके बाद आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म, और ये फीस पेमेंट आप लोग का दो मिनट का काम है। तो सबसे पहले हम लोग registration करेंगे, registration का फॉर्म फिलअप करेंगे। उसके बाद हम लोग को एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्म फिलअप करना है और एप्लीकेशन फॉर्म में आप लोग को डॉक्यूमेंट्स को ये अपलोड करना है। ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, आप लोग इसको पढ़ भी सकते हो। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो कैसा आप लोग कितना फ़ीस आप लोग का है, जेंडर वाइज आप लोग का, कास्ट वाइज कौन सा फ़ीस लगेगा, तो आप लोग इसको अच्छे से रीड कर सकते हो। रीड करने के बाद आप नीचे जाइएगा। सबसे नीचे जाने के बाद आप लोग को I have downloaded information bulletin, इसमें आप लोग क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा क्लिक here to proceed, इस पर आप लोग को क्लिक कर करोगे। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ से आप लोग का पहला जो स्टेप है वो ओपन हो चुका है पर्सनल डिटेल से। जो registration का आप लोग का जो पहला स्टेप है, आप लोग को तीन स्टेप करना है। तो पहला स्टेप आप लोग को यहाँ से ओपन हो चुका है और आप यहाँ से आप लोग को फिलअप करना स्टार्ट करना होगा। सबसे पहले आप लोग को कैंडिडेट नेम से आप लोग को शुरू करना है। तो जब भी आप लोग registration करने जब आप लोग बैठोगे तब आप लोग का जो भी डॉक्यूमेंट्स है, आप लोग का जो क्लास टेन का जो रिजल्ट है, क्लास ट्वेल्व का जो रिजल्ट है, वो सब आप लोग लेकर बैठेगा। और जो भी आप लोग का नाम का स्पेलिंग होगा वो आप लोग यहाँ पर कॉपी पेस्ट कीजिएगा कैंडिडेट्स नेम में। तो स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे कैंडिडेट जो होते हैं वो अपना स्पेलिंग का जो नेम है वो गलत कर देता है और लास्ट में वो चेंज नहीं होता है। तो जो कैंडिडेट का नेम है वो आप लोग एकदम अच्छे से लिखिएगा, अपना नाम जो है अपना स्पेलिंग अच्छे से देख लीजिएगा। फादर्स नेम में भी सेम अपना जो आपका जो फादर्स का नेम है उसको आप लोग अच्छे से लिखिएगा। उसका जो नेम का स्पेलिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जब भी आप लोग फॉर्म फिलअप करोगे अपने डॉक्यूमेंट लेकर रखोगे और जो भी कॉपी पेस्ट एकदम करोगे, मदर्स नेम आप लोग को उसके बाद लिखना है। उसके बाद आप लोग को डेट ऑफ बर्थ लिखना है। डेट ऑफ बर्थ भी आप लोग बहुत अच्छे से लिखिएगा। उसके बाद आप लोग का जेंडर लिखना है। जेंडर लिखने के बाद आप लोग को आइडेंटिफ आइडेंटिटी टाइप में आप लोग को सेलेक्ट करना है कि आप लोग के पास क्या है। पैन कार्ड है तो PAN card, school ID card, passport या वोटर आईडी कार्ड या राशन कार्ड आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। बैंक का passport, driving licence, any other, अगर आप लोग के पास आधार कार्ड है तब आप लोग का लास्ट वाला जो ऑप्शन है any other valid government identity identity with photograph, इसको आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। और अगर आप लोग के पास कुछ भी नहीं है, आप लोग के पास कोई आईडी कार्ड नहीं है गवर्नमेंट, तो आप स्कूल का आईडी कार्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर नंबर, सपोज अगर आपने आधार कार्ड सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर आप लोग को नंबर उसका देना होगा। उसके बाद आप लोग को प्रेजेंट एड्रेस देना होगा जहाँ अभी रहते हो, परमिसेस नेम, तो आप लोग जहाँ अभी रहते हो प्रेजेंट में आप लोग को वहाँ पर ये एड्रेस देना होगा। लोकेलिटी, कंट्री, आप स्टेट, डिस्ट्रिक्ट कौन सा आप लोग का पिन कोड, ईमेल एड्रेस, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ईमेल एड्रेस इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि सपोज़ अगर आप लोग का कुछ भी चेंज होता है, आप लोग का कुछ भी रजिस्ट्रेशन में अगर कुछ भी गलती है तो आप लोग को ईमेल के थ्रू आप लोग को मेल आ जाएगा। यार nta कुछ भी आप लोग को मैसेज करेगा तो ईमेल के थ्रू करेगा। आपका पासवर्ड अगर आप लोग को चेंज करना है तो वो भी ईमेल के थ्रू होगा। तो ईमेल आईडी जो है आप लोग को एकदम करेक्शन होगा, क्योंकि आपको ये आपका जो काउंसलिंग होगा वहाँ तक आपको हेल्प करेगा, वहाँ तक आपका ये ईमेल रहेगा रजिस्टर। तो रजिस्टर जो आप लोग का ईमेल आईडी वो सबसे सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ईमेल आईडी और आप लोग का जो मोबाइल नंबर, ये दोनों आप बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको दोनों बहुत अच्छे से लिखिएगा। जो आप लोग का ईमेल आईडी है, फिर कंफर्म ईमेल, ये ईमेल एड्रेस में भी सेम लिखिएगा, मोबाइल नंबर, फिर कंफर्म मोबाइल नंबर, उसके बाद अल्टरनेटिव नंबर होता है, ऑप्शन होता है, आप दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हो। उसके बाद आप लोग को परमानेंट एड्रेस भरना। अगर आप लोग का present address permanent address same है तो सेम है परमानेंट एड्रेस पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप लोग का डिफरेंट है तब आप लोग इसको अच्छे से फिलअप कीजिएगा, locality, country, state, state, pin code. उसके बाद आप लोग का आता है पासपोर्ट। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है पासपोर्ट। तो पासपोर्ट क्रिएट कैसे करोगे आप? सपोज आप लोग का नाम है रोहित, तो आप लोग पासपोर्ट कैसे क्रिएट करोगे? रोहित, आपका जो आर है वो कैपिटल लेटर होना चाहिए, उसके बाद R O H I T Rohit at the rate, फिर कुछ नंबर दे दीजिएगा। और तो इस तरह से आप लोग पासपोर्ट क्रिएट करेगा। और आपका जो डिजिट होना चाहिए वो आठ डिजिट से ज़्यादा रखिएगा। आप लोग का नाम सब समझ लीजिए, आपका नाम भूमिका है तो बी जो आप लोग का है वो कैपिटल होना चाहिए, तो Bhumika at the rate five hundred seven hundred, तो कुछ भी ऐसे करके आप लोग पासवर्ड क्रिएट कीजिएगा, कंफर्म पासवर्ड। फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन, सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे which is your which is your favourite book, which is which your neighbour pet name. तो which is your favourite book पर क्लिक करके कुछ भी आप बुक से ये ये क्या होता है ना, इससे आप लोग को हेल्प मिलता है। सपोज अगर आप लोग पासपोर्ट भूल चुके हो तो यहाँ से आप लोग पासपोर्ट रिकवर करने में आप लोग को ये सब हेल्प करता है। तो ये सब आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद आप लोग को सिक्योरिटी पिन, जो ये सेम सिक्योरिटी पिन है वो आप लोग को यहाँ पर लिखना है। लिखने के बाद आप लोग को सबमिट क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से ये सारा फॉर्म फिलअप करता हूँ। फॉर्म फिलअप करने के बाद हम लोग सबमिट करेंगे।
तो जैसे ही आप लोग सबमिट पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग एडिट registration फॉर्म का आप लोग को ऑप्शन दिख रहा है, आप लोग को शो कर रहा है। तो अगर आप लोग को कुछ भी चेंज करना है तो अभी आप लोग चेंज कर सकते हो। सपोज अगर आप लोग का नेम का स्पेलिंग अगर गलत होता है तो आप एडिट registration फॉर्म पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। अगर नहीं तो आप लोग सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे अगर आप लोग का सब कुछ सही है तो सबमिट एंड सेंड ओटीपी वाला जो ऑप्शन है इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। तो इंस्ट्र तो इंस्ट्रक्शन के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को सब कुछ वेरीफाई करना है। तो ऊपर ऊपर से आप लोग सब कुछ अपना फॉर्म देख लीजिएगा कि आप लोग का नाम का स्पेलिंग, आप लोग सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग का नेम का स्पेलिंग, वो सारा सारा कुछ आप लोग का सही है या नहीं, आपका जो फादर्स नेम का स्पेलिंग वो सब कुछ सही है या नहीं। अगर सब कुछ अगर आप लोग का सही है तो यहाँ पर आप लोग को टिक करना होगा आप लोग का नेम, उसके बाद फादर्स नेम, उसके बाद आप लोग का मदर नेम का स्पेलिंग सही है नहीं, आप लोग का डेट ऑफ बर्थ सही है या नहीं, फिर आप लोग का जेंडर, फिर एड्रेस, उसके बाद आप लोग का मोबाइल नंबर और सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग का ईमेल आईडी। तो अगर आप लोग का सब कुछ सही है तो इस तरह से आप लोग सब पे टिक कर दीजिएगा। टिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर I agree पे क्लिक कीजिएगा। I agree पे क्लिक करने के बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे अगर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। और अगर आप लोग का कुछ भी गलत लगता है कि हाँ मेरा नाम का स्पेलिंग गलत हो गया या आप लोग का एड्रेस या कोई ईमेल आईडी, तो आप एडिट registration फॉर्म जो आप लोग को ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। और अगर आप लोग का सब कुछ सही है तो सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे आप लोग क्लिक कीजिएगा। तो जैसे ही आप लोग अपना ओटीपी सबमिट करोगे उसके बाद आप लोग का जो पहला स्टेप है वो अब यहाँ पर कंप्लीट हो गया आप लोग का registration फॉर्म का। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म। यहाँ पर देखो पहला जो आप लोग का स्टेप था registration फॉर्म वो कंप्लीट हो चुका है। तो आपके जो ईमेल आईडी है उसमें भी आप लोग का जो मेल है मेल आ जाएगा, आप लोग का ईमेल आईडी में मेल आ जाएगा, आप लोग का एप्लीकेशन नंबर और आप लोग का यहाँ पर भी आप लोग का एप्लीकेशन नंबर शो करेगा। जैसे यहाँ पर शो कर रहा है एप्लीकेशन नंबर, आप लोग का जो नेम है वो इधर में से शो करेगा और आप लोग का एप्लीकेशन नंबर जो है वो मेल में भी आ जाएगा और कुछ आप लोग का मैसेजेस भी आ जाएंगे आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो। तो अब हम लोग दूसरा स्टेप करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म। उसके बाद लास्ट स्टेप करेंगे हम लोग फीस पेमेंट। तो हम लोग दूसरा स्टेप करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म। तो नीचे आप लोग को यहाँ पर स्टेटस भी दिखाएगा registration form completed, application form incomplete. तो यहाँ पर आप लोग को लास्ट में जाओगे, नीचे जाओगे तो आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर आप लोग को क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करोगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो सबसे पहले आप लोग को पर्सनल डिटेल्स देना होगा, उसके बाद आधार का जो आप लोग आधार कार्ड जो है उसका आप लोग को डिटेल्स देना पड़ेगा। एग्जाम एंड एग्जामिनेशन जो सेंटर आप लोग चूज़ करते हो वो आप लोग को करना पड़ेगा। फिर क्वालिफिकेशन डिटेल्स जो आप लोग क्लास टेन या क्लास ट्वेल्व का आप लोग को क्वालिफिकेशन देना पड़ता है उसका देना पड़ेगा। फिर आप लोग को एडिशनल डिटेल्स देना होगा। उसका डॉक्यूमेंट्स अपलोड, डॉक्यूमेंट्स अपलोड में सपोज आप अगर आप लोग किसी कैटेगरी से हो, सपोज आप लोग ओबीसी कैटेगरी को है तो उसका आप लोग को सर्टिफिकेट, आप फिर उसके बाद और जनरली अगर और सब जो नॉर्मल होता है आप लोग का जो फोटो और सिग्नेचर आप लोग को अपलोड करना होता है, उसके बाद आप लोग को फाइनल सबमिट, यानी ये आप लोग ये सब स्टेप आप लोग को करने पड़ेंगे आप लोग को एप्लीकेशन फॉर्म के आप लोग का जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें। तो आप लोग नीचे जाइएगा, नीचे जाने के बाद आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा पर्सनल डिटेल्स, इसमें आप लोग क्लिक कीजिएगा।
तो जैसे ही आप लोग पर्सनल डिटेल पे क्लिक करोगे फिर से आप लोग का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग को भरना स्टार्ट करना है। स्टेट आपने कहाँ से ट्वेल्व पास किया है तो यहाँ से आप लोग को स्टार्ट करना है। तो यहाँ से सबसे पहले नेशनल नेशनलिटी से आप लोग को यहाँ से करना है। तो इसमें आप लोग हिंदू सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप जो भी है इंडियन, तो उसमें आप लोग को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से आप लोग कैटेगरी कौन सा है, आप लोग एसटी से दे रहे हो या जनरल से दे रहे हो, ये आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर प्लेस ऑफ रेजिडेंस आपका क्या है, एनुअल फैमिली का इनकम क्या है आप लोग का, फिर मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, आप सेल्फ स्टडी से करते हो या आप कोचिंग सेंटर से करते हो, तो ये सब आप लोग अच्छे से फिलअप कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोग का सिक्योरिटी पिन जो आप लोग के eight two one K C seven आप लोग को जो यहाँ पर शो कर रहा है, तो आप लोग का जो भी शो कर रहा है तो वहाँ पर आप लोग का सिक्योरिटी पिन आप लोग को यहाँ पर कॉपी पेस्ट करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो आप लोग ये सब अच्छे से देख लीजिएगा, जो आप लोग का एनुअल इनकम है, प्लेस ऑफ रेजिडेंस आप लोग का क्या है, आप लोग का डायबिटीज़ अगर है तो येस, अगर नहीं है तो आप लोग को नो करना है। उसके बाद आप लोग का पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स से आप लोग बिलोंग करते हो तो येस, नहीं करते हो तो नो करना है कैटेगरी। तो ये सब आप लोग एकदम नॉर्मल चीज़ है, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, फिलअप कीजिएगा। फिलअप करने के बाद आप लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं जल्दी जल्दी सब फिलअप कर देता हूँ, उसके बाद हम लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग का देखिए पर्सनल जो डिटेल्स है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरा हम लोग जो नेक्स्ट स्टेप है आप लोग का आधार डिटेल्स, तो उसको हम लोग फिलअप करेंगे। तो उसके लिए आप लोग को नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आधार डिटेल्स के लिए आप लोग के यहाँ पर do you have a Aadhaar number, अगर आप लोग के पास है तो येस, अगर नहीं है तो आप लोग यहाँ पर नो भी कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन आता है, अगर आप लोग के पास है येस, अगर आप लोग के पास नहीं है तो आप लोग यहाँ पर नो कर सकते हो। उसके बाद, उसके बाद आप लोग को सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग सबमिट पे क्लिक करोगे अपना आधार नंबर देने के बाद, उसके बाद आप लोग का ऐसा इंटरफेस खुलेगा। अगर आप लोग के पास एक आप लोग का क्वेश्चन आता होगा कि अगर आधार कार्ड नहीं है और नो क्लिक करने के बाद क्या होगा, तो अगर आप लोग के पास आधार कार्ड नहीं है और अगर आप लोग नो सेलेक्ट करते हो और सबमिट करते हो तो आप लोग का कुछ भी नहीं होगा, आप फिर से इसी होम पेज पे आ जाओगे और आपका जो आधार डिटेल्स है वो वेरीफाइड हो जाएगा, ऐसे ही आप लोग को शो करेगा। उसके लिए आप कोई टेंशन का बात नहीं है कि अगर आप लोग का आधार कार्ड नहीं है तो आप लोग एग्जाम नहीं दे सकते हो, तो ऐसा कोई बात नहीं है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप करेंगे एग्जाम एंड सेंटर डिटेल्स। तो आप ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स क्या करते हैं ना, गलत एग्जाम सेंटर को चुन लेते हैं जिससे उनका दूर सेंटर चल जाता है। तो ऐसा एकदम गलती काम मत कीजिए, उसको एकदम अच्छे से ध्यान से कीजिएगा कि आपके जो घर के सामने जो सेंटर्स है उसको आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग एग्ज़ाम सेंटर को सिलेक्ट करेंगे, उसके लिए आप लोग को एग्ज़ाम सेंटर पर क्लिक करना है। तो इसका आप और नीचे आप लोग को कुछ क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहे हैं कि आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो। पेपर वन बीटेक का होता है तो आप लोग बीटेक के लिए अगर आप लोग बी और स्लैश बीटेक आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है पेपर वन के लिए। उसके बाद आप सेशन वन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पर पहले से सेशन वन का ही आ रहा है, अप्लाई फॉर सेक्शन वन अभी सिर्फ ऑप्शन दिखा रहा है, तो इसमें सेशन वन पे ऑलरेडी क्लिक हो जाएगा। उसके बाद कुछ क्वेश्चन है यहाँ पर, क्वेश्चन पेपर का मीडियम कौन सा रहना चाहिए, अगर आप लोग को इंग्लिश में देना तो इंग्लिश में दीजिए, हिंदी में देना तो इंग्लिश हिंदी में दीजिए, उर्दू, बंगाली, यहाँ पर कुछ ही ऑप्शंस दिखा रहा है, तो हम लोग को यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर देखिए एग्ज़ाम का आपका एग्ज़ाम स्टेट, सबसे पहले आपका एग्ज़ाम, सबसे पहले जो जो फर्स्ट चॉइस होता है ना उसको आप लोग जो आपके घर के पास है सपोज, तो उसको फर्स्ट चॉइस में रखिएगा। अभी आप लोग के पास टाइम है तो आप लोग का फर्स्ट या सेकंड चॉइस में ही आप लोग का सेंटर मिल जाएगा। तो पहला चॉइस में आप लोग उसी को रखिएगा जो आपके घर के पास हो। सेकंड चॉइस में भी आप लोग उसी उसी को रखिएगा जो आपके मतलब पाँच सात किलोमीटर के अराउंड में हो। फिर थर्ड चॉइस, फिर फोर्थ चॉइस, आप लोगों को चार चॉइस यहाँ पर करने के लिए दिया जाता है। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इसको आप लोग बहुत अच्छे से रखिएगा। सबसे पहले आप लोग को स्टेट यहाँ पर देख रहे हो, सब सबसे पहले सिलेक्ट स्टेट जो है आप लोग को सिलेक्ट करना करें करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग को सिटी, तो सपोज़ अगर आप लोग बिहार में रहते हो तो बिहार, और सिटी में समझ लो आप लोग का सामने में जो भी है, समझ लो औरंगाबाद हो गया, गया हो गया, तो ये सब आप लोग अच्छे से फिलअप कीजिएगा। आप लोग बहुत समझदार हो तो, लेकिन आप लोग अच्छे से फिलअप कीजिएगा, देख के फिलअप कीजिएगा कि आपके घर के पास होना चाहिए वो एरिया। ओके, तो आप लोग अच्छे से फिलअप करना। उसके बाद आप लोग नीचे जाओगे, नीचे जाओगे तो फादर गार्जियन ऑक्यूपेशन क्या है, जो भी आपके सर्विस करते हैं, फार्मर हैं, आप लोग अच्छे से लिखिए लिखिएगा। फिर आपका जो गार्जियन है उनका क्वालिफिकेशन क्या है, जो भी आपके फादर्स के क्वालिफिकेशन है आप लोग इसको अच्छे से फिलअप कीजिएगा। मदर्स का आपका ऑक्यूपेशन क्या, हाउस वाइफ है या कुछ भी है, तो आप लोग अच्छे से कीजिएगा। फिर आपके मदर्स का क्वालिफिकेशन क्या है अच्छे से लिखिएगा, कितने तक पढ़े हैं आपकी माता जी। उसके बाद आपका सिक्योरिटी पिन ये जो है one six eight two five six, इसको आप लोग कॉपी पेस्ट कीजिएगा और सेव नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। मैं आप लोग को फिर से बोलता हूँ कि जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसको आप लोग बहुत अच्छे से भरिएगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे कमेंट्स करते हैं कि भैया मैंने गलत एग्जामिनेशन सेंटर फिलअप कर दिया, तो वो आप लोग का चेंज नहीं होगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप लोग एग्जामिनेशन सेंटर को अच्छे से भरिएगा। जो भी आप लोग के स्टेट है सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना, उसके बाद आप लोग आप लोग का जो सिटीज़ है जो आपके घर के पास हो उसको आप लोग अच्छे से फिलअप करना, अच्छे से भरना। और ये सब करने के बाद आप लोग को सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लोग सबमिट पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग का देखो exam and exam examination centre जो है इसमें आप लोग का यहाँ पर रेड हो, मतलब यहाँ पर तो यहाँ पर एग्जाम एंड सेंटर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप करेंगे क्वालिफिकेशन डिटेल। तो क्वालिफिकेशन डिटेल को अब हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो उसके बाद आप लोग नीचे जाइएगा, नीचे जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर जो है सब कुछ आप लोग को दिख रहा होगा। उसके बाद हम लोग तो जैसे ही आप लोग नीचे जाओगे यहाँ पर आप लोग को एजुकेशन डिटेल्स जो है आप लोग का फ़ोन फॉर्म जो है आप लोग का यहाँ पर ओपन हो चुका है। सबसे पहले आप लोग को क्लास टेन का जो इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन जो डिटेल्स है उसको आप लोग को फिलअप करना होगा। तो क्लास टेन में आप लोग का स्टेटस क्या था, आप लोग पास हो तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग क्लिक कर देना पास। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, किस ईयर किस साल आपने पासिंग किया था, क्वालिफिकेशन एग्जाम क्वालिफाइंग एग्जाम क्या है, तो आप लोग इसमें पास कर दोगे। तो उसके बाद आप लोग का यहाँ पर देखो ईयर ऑफ पासिंग हो गया, क्वालिफिकिंग एग्जाम में आप लोगों को क्या करना है, टेंथ एंड इक्विवेलेंट इसमें आप लोग को सिलेक्ट कर देना है। फिर प्लेस ऑफ स्कूलिंग आपका कहाँ से कौन सा प्लेस था आप लोग का स्कूलिंग करने का, तो अर्बन था, रूरल था, वो आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिर टाइप ऑफ स्कूल प्राइवेट था या गवर्नमेंट था, उसको आप लोग को सिलेक्ट कर देना है। फिर क्वालिफाइंग एग्ज़ाम स्टेट कौन सा था, कहाँ से आपने क्लास टेन का एग्ज़ाम पास आउट पास किया। सपोज़ अगर आप लोग बिहार के रहने वाले हो लेकिन आपने कलकत्ता से स्कूल जो क्लास टेन का आपने पास किया था तो आप लोग वेस्ट बंगाल ही लिखोगे। उसके बाद आप लोग का क्वालिफाई आप लोग का जो है डिस्ट्रिक्ट कौन सा था, किस डिस्ट्रिक्ट में आप लोग का स्कूल था, उसको आप लोग को फिलअप करना है, अच्छे से सब फिलअप करना। उसके बाद आप लोग का स्कूल का बोर्ड कौन सा था, आप लोग का आईसीएसई बोर्ड था, सीबीएसई बोर्ड था, बिहार बोर्ड था या वेस्ट बंगाल बोर्ड था, आप लोग को अच्छे से सिलेक्ट करना है। फिर रिजल्ट मोड क्या था, परसेंटेज में था या किसमें था, आप लोग का अब नॉर्मली सब परसेंटेज में ही रहता, तो आप लोग उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग का रोल नंबर क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट है रोल नंबर। आप लोग क्लास टेन का आप लोग ये सब जितना भी फॉर्म फिलअप करोगे अपना रिजल्ट सामने में रखना, एडमिट कार्ड सामने में रखना, और जो भी है सारा डॉक्यूमेंट्स का जो भी आप लोग कॉपी पेस्ट कीजिएगा सब कुछ, यानी पूरा देखकर सब कुछ अच्छे से अच्छे से फिलअप करना। रोल नंबर, उसके बाद आप लोग का जो स्कूल का नेम है विथ एड्रेस। सपोज़ आप लोग का स्कूल का नाम है लिटिल स्टार बाली हावड़ा, तो लिटिल स्टार हाई स्कूल और एड्रेस बाली हावड़ा एकदम अच्छे से लिख देना। उसके बाद आप लोग का जो पिन कोड है स्कूल का उसको लिखिएगा। उसके बाद आता है आप लोग का क्लास ट्वेल्व का डिटेल। तो क्लास ट्वेल्व में आप लोग के पास दो ऑप्शन होता है, सबसे पहले पास या अपीयरिंग। अगर आप लोग ने अभी तक एग्ज़ाम नहीं दिया, क्लास ट्वेल्व का फ्रेशर कैंडिडेट हो, तो आप लोग अपीयरिंग पे सेलेक्ट कर दोगे। अगर आपने पास, अगर आप पास आउट हो गए, ड्रॉपर हो, तो आप लोग पास, अगर आप पास पे क्लिक कर दीजिएगा तो ईयर ऑफ पासिंग, अगर आपने, अगर आप लोग अपीयरिंग पे क्लिक कर दोगे तो ये सब आप लोग को भरने का कोई ज़रूरत नहीं, ये सब आप लोग का हट जाएगा। और अगर आप लोग पास हो तो सेम जैसे आपने क्लास टेन का भरा तो वो सब आप लोग को भरना होगा। Year of pass, passing, qualifying exam, फिर place of schooling, type of school, ये सब आप लोग को स्कूल जो बोर्ड है, रिजल्ट मोड, रोल नंबर, आप लोग अगर अपीयरिंग भी करो तो आप लोग को रोल नंबर देना होगा, स्कूल का नाम देना होगा, फिर स्कूल का पिन कोड देना होगा। और उसके बाद आप लोग का ये जो सिक्योरिटी पिन है, सिक्योरिटी पिन देने के बाद आप लोग को सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो मैं जल्दी जल्दी ये फॉर्म फिलअप कर देता हूँ, उसके बाद हम लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे करेंगे उसके बाद आप लोग फिर से होम होम पेज पर आ जाओगे। तो यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर शो करेगा आप लोग का जो क्वालिफिकेशन जो डिटेल्स था यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट जो हम लोग को करना है एडिशनल डिटेल्स, एडिशनल डिटेल्स को हम लोग को फिलअप करना है। तो एडिशनल डिटेल्स को अब हम लोग फिलअप करेंगे। तो एडिशनल डिटेल्स में आप लोग का आर you twins, अगर आप लोग ट्विंस हो तो येस, अगर नहीं हो तो नो, तो आप लोग को यही फिलअप करना है। उसके बाद आप लोग का जो सिक्योरिटी पिन है, सिक्योरिटी पिन को दे देना। जैसे कि यहाँ पर सपोज आप लोग ट्विंस नहीं हो तो नो कर देना। उसके बाद आप लोग का जो ये सिक्योरिटी पिन है four five nine nine N D, इसको देने के बाद आप लोग सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे आप लोग सेव करोगे उसके बाद फिर से आप लोग होम पेज पे आ जाओगे और यहाँ पर आप लोग का एडिशनल जो डिटेल्स है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब जो सब उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है हम लोग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे जो इंपॉर्टेंट है, उसके बाद हम लोग फाइनल सबमिट करेंगे। तो यही आप लोग का जो सबसे मेन जो काम था वो अब कंप्लीट हो चुका है। जो आप लोग का एप्लीकेशन जो फॉर्म था वो यहाँ से कंप्लीट हो, हो चुका है।
एडिशनल डिटेल्स तक आप लोग का लास्ट। उसके बाद हम लोग जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे उसके बाद सिर्फ आप लोग का जो फाइनल सबमिट होगा, फाइनल सबमिट करने के बाद आप लोग को फीस पेमेंट करना पड़ेगा। तो जो हम लोग का जो सबसे मेन चीज़ था वो सब कंप्लीट हो चुका है। जो आप लोग का यहाँ थे यहीं तक आप लोग को जो दिक्कत होता है एडिशनल डिटेल तक, उसके बाद क्वालिफिकेशन डिटेल्स तक आप लोग को जो भी प्रॉब्लम होता होता है। इसके बाद आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सिंपली आप लोग को यहाँ पर सबसे पहले आप लोग का जो फोटोग्राफ है उसको अपलोड करना है। तो सबसे पहले आप लोग को फोटोग्राफ यहाँ पर देखिए अच्छे से इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिएगा, photograph with eighty percent face without mask. तो अगले बार मैंने बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे मैसेज किए थे, वो मास्क पहनकर अपना फ़ोटोग्राफ क्लिक कर लिए थे। तो आप लोग याद रखिएगा, आप लोग को मास्क नहीं पहनना है। आप लोग का जो 80% आप लोग का फेस दिखना चाहिए और आप लोग का जो बैकग्राउंड है उसको आप लोग वाइट रखिएगा। अगर आप लोग ट्राई कीजिएगा कि आप लोग का बैकग्राउंड कलर वाइट रहे और उसके बाद आप लोग का जेपीजी फाइल में रहना चाहिए। याद रखिएगा आपका जो फोटो फॉर्मेट होना चाहिए वो जेपीजी फाइल में होना चाहिए और मिनिमम आप लोग का दस के बी का रहना चाहिए और मैक्सिमम दो सौ के बी का रहना चाहिए। यानी आप लोग डेढ़ सौ के बी का फ़ोटो रखना और आप लोग को सिंपली आप लोग को अपलोड कर देना। उसके बाद आप लोग का सिग्नेचर वो भी जेपीजी फाइल में रहना चाहिए और उसको आप लोग बीस के बी का रखिएगा और देखिएगा मैक्सिमम तीस के बी के ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मिनिमम चार के बी का रहना चाहिए। उसको आप लोग अपलोड कर दीजिएगा सिंपली। और अगर आप लोग सपोज़ अगर आप लोग आप अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी से अगर आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हो तो आप लोग को यहाँ पर ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है उसको आप लोग को यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। तो यही आप लोग का लास्ट स्टेप था। उसके बाद आप लोग को सिंपल फाइनल सबमिट पे आप लोग क्लिक कर देना है और आप लोग का दो मिनट लगेगा, आप लोग को फीस पेमेंट कर देना है। तो बस इतना ही में ही आप लोग को प्रॉब्लम जो भी होगा इतना ही में होगा। और अगर आप लोग को कुछ भी प्रॉब्लम होता है रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड तो आप मुझे डायरेक्ट कमेंट कर सकते हो या आप मुझे डायरेक्ट instagram में भी मैसेज कर सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आप लोग को instagram का जो मेरा लिंक है मैं आप लोग को दे देता हूँ, उसमें आप लोग मुझे डायरेक्ट मुझे मैसेज कर सकते हो। जो भी आप लोग का प्रॉब्लम आ रहा है आप मुझे मैसेज करो, मैं आप लोग को हंड्रेड परसेंट हेल्प करूँगा। इसके बाद आप लोग का रजिस्ट्रेशन जो फाइनल सबमिट है, देखो यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन भी दिखा रहा है। इसके बाद सिर्फ एक ही स्टेप है आप लोग का final step, final submit. Final submit करने से पहले आप लोग सबको सब कुछ अच्छे से देख लीजिएगा कि आपने फाइनल सब कुछ आप सब सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग देखिएगा आपका नाम, उसके बाद आपका आपका स्पेलिंग, आपका फादर्स का स्पेलिंग, आपके मदर्स का स्पेलिंग, आपका डेट ऑफ बर्थ। बहुत सारे कैंडिडेट्स गलत कर देते हैं date of birth. Date of birth आप लोग अच्छे से चेक कर लीजिएगा। उसके बाद आपने जो भी अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरा उसको अच्छे से चेक कर लीजिएगा। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर्सनल डिटेल्स ये सब अच्छे से चेक कर लेना। उसके बाद ही आप लोग फाइनल सबमिट कीजिएगा, क्योंकि शायद इस बार आप लोग करेक्शन विंडो ओपन नहीं होगा। तो ये सब अच्छे से देख के आप लोग फाइनल सबमिट कीजिएगा और आप लोग का जो पेमेंट है उसको पे कर दीजिएगा। तो चलो आज के लिए बस इतना ही। जो भी आप लोग को प्रॉब्लम होगा आप मुझे instagram में मैसेज कीजिएगा या आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो। तो चलो आप लोग अच्छे से।